आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन के फोडो कीचो, एक ही प्रशन को क्रॉप करो और तुरत विडियो सिलीशन पाओ। अभी डाउटनेट करें। यह कोण है, यह इनकी शिर्श है और यह इनकी भुजाएं हैं कुछ इस प्रकार से, तो यहाँ पर से क्या होगा, चुकि यह त्रिभुज है, तो इसके तीनों कोणों का जो योग होगा, वो कितना होगा? एक सो असी होगा, ठीक है, यहाँ पर हम मेरे पास यह एक मुख्य सूत्र आता है, जिसका हमें ध्यान रखता है, और हम इसके आगे अब इसे हल करते हैं, ठीक है? तो चले देखते हैं कैसे होगा? हम एक सूत्र पढ़े वे हैं, क्या? 10X प्लस Y प्लस Z क्या होता है? 10X प्लस 10Y प्लस 10Z माइनस 10X 10Y 10Z और यहाँ पर हर में हमारे पास में क्या आता है? एक रिण 10X 10Y माइनस 10Y 10Z माइनस 10Z 10X इस ताइब से आता है हमारे पास, ठीक है? अब मैं यहाँ पर क्या करती हूँ? X में A बटे 2, Y में B बटे 2 और Z में मैं हाँ पर क्या रखती हूँ? C बटे 2 ठीक है? यह रखते हैं अब चुकि हम लोग इस त्रिबुज की बात कर रहे हैं तो हम आते हैं इसमें ठीक है? यहाँ पर हमारे पास क्या होगा? यह कुछ चीजे हैं जिनको हमें याद रखना है ना? यहाँ पर क्या होगा? अगर मैं दोनों तरफ एक बटे 2 का गुणा करती हूँते क्या होगा? A धन, B धन, C बराबर 180 बटे 2 मतलब A बटे 2 धन, B बटे 2 धन, C बटे 2 का मान कितना हो जाएगा? 90 ठीक है? यहाँ पर से हम इस चीज को ध्यान में रखते हैं और चले आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर हमारे पास जब हम इस क्या आजाएगा? 10, A बटे 2 धन, B बटे 2 धन, यहाँ पर क्या है? C बटे 2 है, चीक है? C बटे 2 बराबर यहाँ पर से यह वाला माना जाएगा पूरा, 10, A बटे 2 धन, 10, B बटे 2 धन, 10, C बटे 2, रिन, 10, A बटे 2, 10, B बटे 2, 10, C बटे 2 धन, यहाँ पर से मेरे पास हर में इसमें क्या माना जाएगा? ठीक है? यहाँ पर मेरे पास हर में माना रहा है, एक रिन, 10, A बटे 2, 10, B बटे 2, रिन, 10, B बटे 2, 10, C बटे 2, रिन, 10, C बटे 2 और, 10, A बटे 2 इस ताइब से आ रहा है? ठीक है? अब देखें, यहाँ पर से, हमने इसका मतलब क्या निकाला है? 90 आ रहा है हमारे पास है, यहाँ पर से इसका मान, तो यह क्या हो गया है यहाँ पर से? 10, 90 डिग्री, बराबर, यहाँ पर से हमारे यह मान आ रहा है, इसका मान क्या होता है? एक बटे 0, चीक है? अब यह एक बटे 0 का मान हम लोग क्या बो से पूरा का पूरा माना आएगा ये वाला टैन A बटे 2 प्लस टैन B बटे 2 प्लस टैन C बटे 2 रिन और यहाँ पर क्या आएगा एक रिन टैन A बटे 2 टैन B बटे 2 रिन टैन B बटे 2 रिन टैन C बटे 2 और यहाँ पर रिन 10 C बटे 2 और यहाँ पर 10 A बटे 2 अब मैं यहाँ पर से क्या करती हूँ इसका गोणा इससे और इसका गोणा इससे करती हूँ ठीक है, तो 0 से कोई भी चीज़ का हम गोड़ा करते क्या होता है, 0 होता है, तो यहाँ पर से, मेरे पास क्या मान आ जाएगा यहाँ पर, 1 रिण, 10, A बटे 2, 10, B बटे 2, रिण, 10, B बटे 2, 10, C बटे 2, रिण, 10, C बटे 2, 10, A बटे 2, बराबर 0, 0, यहाँ पर से 0 आ रहा है, अब, यह मैं 1 को इधर ले करके जाओंगे, तो यह क्या हो जाएगा, माइनस एक, लेकिन, इधर भी माइनस है, तो हम दोनों तरह से माइनस माइनस को क्या करेंगे, उभेनिश, तो क्या हो जाएगा, यह, हमारा उत्तरा जाएगा, एक बराबर, 10, A बटे 2, 10, B बटे 2, प्लस, 10, B बटे 2, 10, C बटे 2, 10, B बटे 2, 10, A बटे 2, ठीक है, हमें क्या इसी का मान निकालना था, कितना आ रहे हमारा मान, एक, यह आ रहे है, ठीक है, तो हम विकल्प के और बढ़ते हैं, हमारे पास क्या क्या विकल्प दिये हुए हैं, 1 बटे 2, 2, 3, और 1, तो हमारे इस प्रिश्ण का चौथा विकल्प हमारे इस प्रिश्ण का उत्तर है, आशाकरतिव आपको इस प्रिश्ण काल समझ में आया है, धन्यवाद।